आपका अपना परिवार मस्त क्लासेज में तेह दिल से स्वागत है दोस्तों मैं आज आप लोग को क्लास 11 एक सब्सक्राइब का विवीद बता रहा हूं विवीद का पहला कोशन्स यह जटिल संख्या कंप्लेस नंबर का पहला कोशन्स है दोस्तों बहुत इंपोर्टेट सब्सक्राइब करने का तरीका है दोस्तों कि सबसे पहले हमें आई जो है आई वोटा उसको चार के गुणज के रूप में तूड़ना है ऐसे इसको लिख सकते है आई के पावर शोला इंटू आई स्कॉयर ठीक है प्लस वन का पावर पच्चिस तो वन ही होगा और यहां प है ना दोस्तों तो यहां पे आई के पावर शोला चार का गुणज है तो वन हो जाएगा और आई स्कॉयर का मान जो होता है माइनस वन होता है तो यहां माइनस वन प्लस यहां पे दोस्तों हम ऐसे लिख सकते है आई के पावर चोविस इंटू आई चोविस और यह मिलके प दोस्तो हो गया, minus 1, plus I, बटा में I, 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 मिलके, I, square हो गया, के power 3, I, square का value minus 1 होता है, और यहाँ plus है, तो plus minus minus हो जाएगा, तो यहाँ पर हो गया minus 1, और minus I, के power 3 है, इस I, square का value minus आया, जिसके चलते हैं, minus plus minus हो गया है, न दोस्तो, यह A हो गया, और यह B हो गया, यहां पिस सुत्र का इस्तिमाल कर लेंगे A-B का HALL Q जिसका सुत्र होता AQ-BQ-3AA2B अप प्लस 3AB2 इसी दोजे करम में इसको तूढेंगे हैं न तो सुत्र कहता AQ तो A का मान-1 है तो मान-1 का पावर 3 फिर BQ B का मान-I है तो I के पावर 3 मैनस 3 गुने a square तो मैनस 1 का square b तो b का मान i है फिर प्लस 3 a b square तो 3 गुने a का मान minus 1 और b का i square minus का power 3 अग गुना करेंगे तो minus ही होगा यहाँ पे IQ हो जाएगा minus 3 1 का square जो है minus 1 का square plus 1 होगा गुना i फिर plus 3 गुना minus 1 और i square का भी value minus 1 minus 1 minus i के power जो 3 होता है उसका value minus i होता है यहाँ पर लिख लेंगे minus i यहाँ पर गुना होके minus 3 i हुआ minus minus plus और 3 में एक से गुना हुआ तो 3 minus 1 minus minus plus i minus 3 i plus 3 यह 3 और यह minus 1 कट के हो गया 2 तीन y में से 1 i घट गया तो minus 2 i यही इसका answer हुआ तो दोस्तों आपको यह समझ में आ गया होगा आए दोस्तों आप इसका दूसरा questions में बताता हूँ लेकि जो दूसरा सवाल है वो दूसरा questions में लिखा हुआ है कि proved that साबित करे कि साबित करना है हमें कि real z1 होगा real z1 into z2 बराबर सीद करके दिखाना है कि real z1 into real z2 और minus में होता है imaginary z1 into imaginary z2 यह proof करके हमें दिखाना है ना दूस्तों तो इसके लिए साब से पहले दूस्तों क्या करेंगे questions को माल लेंगे माना कि z1 बराबर दो complex नमबर माल लेंगे ना माना कि z1 बराबर x1 प्लस i y1 और z2 बराबर मान लेंगे x2 प्लस i y2 जोस्तों यहाँ पर जो x1 है ना यह x1 इसको real बोला जाएगा real part z1 का real part है और x2 क्या है x2 जा है real part है z2 का इसको लिख सकते है real z2 और y1 जो है imaginary part है z1 का और y2 imaginary part है z2 का ऐसे यह समझने के लिए मैंने आपको लिख दिया imaginary z2 अब देखिए सीध करने में लिखा है real z1 into z2 यानि गुना करना है z1 z2 अब हम क्या करेंगे z1 into z2 को गुना करेंगे z1 into z2 यानि कि गुना x1 प्लस i y1 into x2 plus i y2 तो z1 into z2 अब यहां देखिए x1 जो है इस दोनों से गुना करेंगे x1 में x2 से गुना होगा तो x1 x2 x1 में इस से गुना होगा तो i x1 y2 अब इसका जब गुना होगा तो plus i x2 y1 अब प्लस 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 i में i से गुना होगा तो i square y1 y2 z1 z2 बराबर x1 x2 अब इन दोनों में i यही कॉमन है i को कॉमन ले लिया तो यहां बचा x1 y2 प्लस x2 y1 i square का value माइनस होता है तो माइनस 1 होता है तो माइनस लिख लिया y1 y2 यानि कि z1 z2 बराबर दोस्तों आ गया x1 x2 माइनस y1 y2 अब प्लस इस कोस्ट वाला को i x1 y2 प्लस x2 y1 तो दोस्तों आप सीध करने में यहां पे देखिए नजर आ रहा हो कि real z1 z2 लिना है real z1 z2 तो z1 z2 हम गुना कर लिए अब हम क्या करते कि इसमें से real भाग को लेते है real z1 z2 real पाट को लिया तो इधर से भी यह देखिए यह वालो जो पुरा पाट है i लगा है तो यह imaginary पाट है तो इधर से ले लेंगे x1 x2 minus y1 y2 अर्थात हम दोस्तों लिख सकते हैं इसके बारे में बता सकते हैं कि real z1 into z2 का जब multiple हुआ तो x1 x2 मिला तो x1 x2 क्या है तो देखिए यहाँ पे आपको हम सुरू में ही बताये थे x1 जो है real z1 है x2 जो है real z2 है तो इसलिए हम x1 को क्या लिख सकते हैं real z1 और x2 को real z2 फिर minus कचीन है तो minus अब y1 y2 तो देखिए दोस्तों मेंने यहाँ पे y1 y2 के बारे मता है कि y1 जो है imaginary z1 है और y2 जो है imaginary z2 है तो यानि कि हम y1 को लिख सकते हैं imaginary z1 i into y2 को लिख सकते है imaginary z2 अब हमारा जो questions था उसमें तो बहुत गवर से देखिए कि लिखा था real z1 z2 बराबर real z1 into real z2 minus imaginary z1 into imaginary z2 अब हम सीध करके भी यही चीजलाए है कि real z1 into z2 बराबर real z1 into real z2 minus imaginary z1 into imaginary z2 यही हमें प्रूब करना था दोस्तों और प्रूब भी हो गया तो दोस्तों मैंने यह जो क्लास 11 का आपको complex number का दो पुसस जो बताया उमीद करता हूँ कि समझ में आ गया होगा दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और अपने ज़्यादे ज़्यादे दोस्तों में सेर कीजिए ठाइक्स फिर आगे कोशन के साथ अगले वीडियो में मिलें